हलो एन वेलकम दोस्तों आप देख रहे हैं 4 पीम इंटर्टेंडमेंट और मैं हूँ आपके साथ सिम्रन जैसे कि हम सभी को पता है कि कलर्स टीवी के मशूर शो बिग बॉस सीजन सत्राश शुरू हो चुका है शो को पिछले सीजन्स की तरहा इस बार भी बॉलिवुट सुपर स्टार सलमान खान होस्ट कर रहे हैं इस सीजन में हर तरहा के कंटेस्टेंट्स आई हुए हैं जो की अपनी शायरी जखड़े और डांसे ओडियंस के दिलों में अपनी जगह बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं सीजन के लेटेस्ट एपिसोट में कई तरहा की बदलाव भी देखने को मिल रहे हैं अब बात करें विग बॉस के घर के अंदर की तो शो में मौजूद कपल यानि कि अश्वरिया शर्मा और नील भट के बीच आपस में ही अनबंचल रही है दुरसल अश्वरिया नील से तू तड़ाक करती दिखी अब घर में सतुरा लोग है तो खाने पीने की लड़ाई ना हो ऐसा तो हो इनी सकता है ऐसे में बिग बॉस के घरवालों के बीच में अंडे को लेकर लड़ाई देखने को मिली इस दोरान घर का लगपक हर सदस से कहने लगा कि मेरे हिस्से की अंडे इतने हैं और मैं इतने खाऊंगा इस बीच ईशा चिला कर बोलती हैं कि अरे भाई किचन में रखा है सारा सामान जिसको जो लेना है वो लेकर खा सकता है एक दूसरे के लड़ाई में तीसरे का घुसाना तो हम सब बहुत पहले से ही देखते आ रहे हैं ऐसा ही हुआ बिग बॉस के घर में जब अभिशेग बात चीत करते हुए सना से मजाग भरे लहजे में कहते हैं अब सना थोड़ी बहुत तो कैमरी में दिखती है तो वो अपने माईक की वज़ा से ही दिखती है ये बात सुनकर सना को रास नहीं आती है और इसी बात का जवाब देते हुए सना कहती है कि मुझे आपकी तरहा फाल्तु की फूटेच लेने की आदत नहीं है बस दोनों की इसी बात पर बहस शुरू हो जाती है इस बीच में सोनाली कूत पड़ती है और अभी शेक का पक्ष लेते हुए सना से कहती है कि आप गलत बात बोल रहे हो इसके बाद सना और सोनाली के भी जम कर बहस होती है वही खाना कम पढ़ने पर घरवालों ने समझदारी दिखाते हुए खाना बाच कर खाया फिर क्या बिग बॉस ने ये देखते हुए नया फर्मान ज्वारी करते हुए कहा कि आप लोगों में कुछ ज्यादा ही प्यार है जो आप लोग अपना खाना एक दूसरे को खिला रहे हैं इसलिए अपसे किचन एक समय में सिर्फ एक घंटे ही खुलेगा किचन 24 घंटे उपलब दिन नहीं रहेगा ये सुनकर के सब ही कंटेस्टेंस चौक जाते हैं अपसे एक वक्त पर किचन का इस्तमाल कोई एक मकान ही करेगा और हर मकान सिर्फ अपने मकान वालों के लिए ही कुकिंग करेगा ये अप 24 घंटे खुला भी नहीं रहेगा टाइम टाइम पे ही खुला बिग बॉस का ये फैसला आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं बिग बॉस से जुड़ी ऐसी तमाम चटपटी खबरों के लिए जुड़े रहें 4 पीम के साथ तिल देन बब बाई